गाइस आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप Free fire खेलते हो और Free fire में आपको कुछ इस तरह से प्रॉब्लम आ गई है, ये एरर आ, आ गया है डाउनलोड फेल्ड रिट्राई। जब भी आप अपनी गेम को ओपन करते हैं या खेल रहे होते हैं तो बीच में आपको ये एरर आ जाता है डाउनलोड फेल्ड रिट्राई। तो अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है आपके Free fire में, आपको क्या करना है, इसका सॉल्यूशन क्या है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर एरर लिखा है डाउनलोड फेल्ड रिट्राई यहाँ पर लिखा हुआ है। तो इसको सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहला काम आपको करना होगा, आपके पास किसी भी ब्रांड का मोबाइल हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जो मैं आपको करने जो टिप्स आपको बताऊंगा, जो ट्रिक्स बताऊंगा उनको अप्लाई कर लेना है, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सबसे पहले तो आपको मेनली सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है नीचे और यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलता है कनेक्टिंग एंड शेयरिंग का। तो इस कनेक्शन एंड शेयरिंग पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप कनेक्शन शेयरिंग पर क्लिक करेंगे then उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाता है प्राइवेट डीएनएस। अब यहाँ पर मेरे पास जो मोबाइल है रेडमी का है, अगर आपके पास कोई अदर कंपनी का मोबाइल होगा तो उसमें सेटिंग जो है ऊपर नीचे हो सकती हैं। तो उसका भी सॉल्यूशन मैं आपको बता दूंगा कैसे आपको देखने को मिलेगी आपके मोबाइल में ये सेटिंग्स। तो यहाँ पर प्राइवेट डीएनएस पर आपको क्लिक कर लेना है। Then यहाँ पर आपका ऑटो पर होगा, ऑफ होगा या फिर private DNS provider host name यहाँ पर सेलेक्ट होगा। तो नीचे आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है इसको। तो यहाँ पर आपको लिखना होगा अपना जो डी एन एस नेम है, यहाँ पर D N S dot Google dot com लिखा हुआ है। तो डी एन एस का डी आपको बड़ा कर लेना है, हो सके तो, नहीं तो आप ऐसे भी रहने दीजिए। Then उसके बाद सेव कर लीजिए। देख सकते हैं प्राइवेट डी एन एस मैंने सेव कर लिया है। Then उसके बाद आपको बैक आ जाना है। अब मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको प्राइवेट डी एन एस की सेटिंग नहीं मिल रही तो आपको सेटिंग के ऊपर में सर्च बार देखने को मिलता है, सर्च बार में आप डी एन एस लिख सकते हैं। तो यहाँ पर डी एन एस लिखने से आप डायरेक्टली सेटिंग में आ जाएंगे, या फिर आप प्राइवेट डी एन एस भी लिख सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर प्राइवेट डीएनएस की सेटिंग आ चुकी है। तो उसके बाद यहाँ पर D N S dot Google dot com लिखकर इसको सिलेक्ट कर लीजिए। Then उसके बाद अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होती है तो अपने मोबाइल को एक बार रिबूट कर लीजिएगा। देख सकते हैं यहाँ रिबूट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक करके इस मोबाइल को रिबूट कर, रिबूट कर लेना आपने अपने मोबाइल को, तो भी आपको जो एरर आ रहा था वो शो नहीं होगा। Then उसके बाद आपको क्या करना है, प्ले स्टोर में आना है। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको लिखना है वीपीएन। यहाँ पर बहुत सारे वी पी एन्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो सपोज़ के लिए मैंने यहाँ पर टर्बो वीपीएन इंस्टॉल करके रखा हुआ है। तो आपको किसी भी वीपीएन को ओपन कर लेना है। तो वीपीएन को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको कौन से सर्वर से कनेक्ट होना है वो जान लीजिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ मैं क्लिक करूँगा अर्थ के निशान पर, तो यहाँ पर बहुत सारे सर्वर्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको सर्च करना होगा इंडोनेशिया का सर्वर। तो देख सकते हैं दो सर्वर हैं, तो आपको इंडोनेशिया के किसी भी सर्वर से कनेक्ट हो जाना है। और आप देखेंगे इंडो इंडोनेशिया के सर्वर से कनेक्ट होने के बाद जो आपको प्रॉब्लम आ रही थी वो सॉल्व हो जाएगी। तो ये काम आपको करके देख लेना है। अगर आप इंडोनेशिया के सर्वर से कनेक्ट नहीं हो पा रहे हैं तो आप अपना जो है वीपीएन चेंज करके देख सकते हैं, जिसमें आपको फ्री में सर्वर देखने को मिल जाता है आपका इंडोनेशिया का। तो ये कुछ सोल्यूशंस थे। अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम आए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइस आज के वीडियो में इतने, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you.